Welcome dear friend, this is Anuj Malik और इस वीडियो का टॉपिक रहेगा william_shakespeare द्वारा लिखित एक बहुत ही सक्सेसफुल ट्रेजिक ड्रामा है जिसका नाम है King Lear। सबसे पहले इस ड्रामे के हम मेन कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे ताकि इस ड्रामे को समझना हमारे लिए आसान हो जाए। तो सबसे पहला कैरेक्टर है हमारे पास King Lear, जो कि 80 साल का एक बूढ़ा राजा है। ये अग्रेसिव नेचर का है, मतलब बहुत ही एक प्रकार से बोल सकते हैं सन की राजा टाइप है। कुछ तो एज बहुत ज़्यादा है और इसके पास कोई उत्तराधिकारी भी नहीं है, लड़का भी नहीं है, तो ये बहुत ही अग्रेसिव सा हो गया है। और यही इस ड्रामे का हीरो है, मतलब मेन कैरेक्टर यही है। दूसरा कैरेक्टर है गोनेरिल, जो कि राजा की सबसे बड़ी लड़की है, लेकिन ये एक लालची लड़की है। तीसरा कैरेक्टर है रेगन, जो कि राजा की दूसरी लड़की है और ये भी लालची लड़की है। चौथा कैरेक्टर है कॉर्डेलिया, जो राजा की सबसे छोटी लड़की है, लेकिन ये एक बहुत ही अच्छी लड़की है। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा ग्लोसेस्टर, जो कि राजा के दरबार में दरबारी है, मतलब कॉर्टियर है। छठा कैरेक्टर है हमारा एडगर, जो कि ग्लोसेस्टर मतलब जो राजा के दरबार में दरबारी है उसका एक लीगल लड़का है एडगर। सातवां कैरेक्टर है एडमंड, जो ग्लोसेस्टर का नाजायज लड़का है और ये अपने आप में बहुत ही धूर्त भी है, मक्कार टाइप कैरेक्टर है, आपको आगे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कैरेक्टर है आपका अल्बेनी, जो कि गोनेरिल, गोनेरिल मतलब राजा की बड़ी लड़की, उसका हस्बैंड है, जो कि बहुत ही अच्छी नेचर का व्यक्ति है। नेक्स्ट कैरेक्टर है कॉर्नवॉल, जो रेगन, रेगन मतलब राजा की दूसरी लड़की का हस्बैंड है और जो कि रेगन की तरह चालाक और लालची है। दसवां कैरेक्टर है आपका किंग ऑफ फ्रांस, इसका कोई यहाँ पे नाम नहीं दिया गया, और ये इनकी सबसे छोटे वाली लड़की कॉर्डेलिया, जो तीसरी लड़की है कॉर्डेलिया, उनका हस्बैंड है। और लास्ट कैरेक्टर है हमारा कैंट, जो कि राजा के दरबार में दूसरा दरबारी है और जो बहुत ही ऑनेस्ट है और राजा के प्रति डेडिकेटेड है। चलिए अब यहाँ से हम स्टोरी को शुरू करते हैं। और स्टोरी शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि एक बार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप फ़ायदा उठाते हैं, वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। आ, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आपके पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम आपस में लंबे टाइम तक के लिए जुड़े रह सकते हैं और आपके पास जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करता हूँ वो वीडियो भी आपके पास आराम से पहुँच सकते हैं, उसका नोटिफिकेशन भी आपके पास आ जाता है। चलिए खैर इस ड्रामे को शुरू करते हैं। तो इसमें जो राजा है ये ओल्ड हो चुका है, बूढ़ा हो चुका है और ये डिवाइड करना चाहता है, बांटना चाहता है अपने पूरे राज्य को अपनी तीनों लड़कियों में।
इसकी दो बड़ी जो लड़की होती है, जैसे ही इनको पता चलता है कि इनके पिताजी अब राज्य को बांटने वाले हैं, वो राजा को फ्लैटर, फ्लैटर का मतलब होता है उसकी चापलूसी करना, चमचागिरी करना शुरू कर देते हैं। लेकिन कॉर्डेलिया जो कि तीसरी लड़की है वो इस प्रकार के बिहेवियर को नहीं करती, वो अपने पिता के साथ वैसे बिहेवियर पहले जैसे ही करती है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता। लेकिन राजा को उसके बिहेवियर, मतलब जो कॉर्डेलिया का बिहेवियर है, क्योंकि उसकी जो बड़ी दोनों लड़कियां हैं वो चमचागिरी कर रही है, चापलूसी कर रही है, लेकिन कॉर्डेलिया नॉर्मल बिहेवियर करती है क्योंकि उसके दिमाग में किसी प्रकार कोई कपट और लालच नहीं होता। और इस बात से राजा जो होता है वो अपसेट हो जाता है, मतलब कॉर्डेलिया के प्रति उसको गुस्सा आ जाता है कि भाई दोनों लड़कियां बड़े वाली खूब चमचागिरी कर रही है, खूब सेवा सत्कार कर रही है, लेकिन कॉर्डेलिया नहीं कर रही है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो कैंट होता है, कैंट मतलब राजा के दरबार में एक दरबारी है, वो कॉर्डेलिया का फेवर लेता है कि कॉर्डेलिया अपनी जगह ठीक है, बल्कि तुम्हारी दोनों बड़ी लड़कियां राज्य का बड़ा हिस्सा प्राप्त करने के लिए आ, तुम्हारी चमचागिरी करती है। तो कॉर्डेलिया को फेवर करने की वजह से राजा उसके ऊपर एंग्री हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं और एंग्री होने की वजह से आ, राजा कैंट को ऑर्डर देता है कि वो उसके महल से तुरंत ही वहाँ से चला जाए। इसलिए वह डिसाइड करता है, वह मतलब राजा, राजा डिसाइड करता है कि वह अपनी टोटल प्रॉपर्टी को अपनी केवल दोनों बड़ी लड़की उसके बीच में ही बांट देगा, मतलब तीसरी लड़की कॉर्डेलिया को कोई भी हिस्सा नहीं मिलेगा। यहाँ पर एक कैरेक्टर है किंग ऑफ फ्रांस जो कॉर्डेलिया को पसंद करता है और कॉर्डेलिया भी उसको पसंद करती हैं और वो आपस में शादी कर लेते हैं। और शादी इस शर्त पर होती है क्योंकि कॉर्डेलिया को पता है कि उसके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है और फ्रांस के राजा को भी पता है कि उसके पास कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है, मतलब कॉर्डेलिया के पास, तो वो बहुत ही ईमानदारी से मतलब बिना दहेज के शादी करता है और ये रिश्ता सक्सेसफुल भी होता है, आगे आप देखेंगे। और फ्रांस का राजा कॉर्डेलिया को फ्रांस लेकर के चला जाता है। इससे आगे राजा जो होता है वो अपनी डॉटर्स, जो बड़े वाली दोनों डॉटर्स होती है गोनरिल और रेगन, उनसे एक डील करता है, एक प्रकार से उनके सामने एक बात रखता है कि आ, साल भर में आ, दो आ, जो मतलब बारह महीने हैं उनको दो हिस्सों में तोड़ लेंगे, छः छः महीने हो जाएंगे और दोनों लड़कियां छः छः महीने उसकी सेवा सत्कार करेगी और राजा के साथ उसके हंड्रेड सोल्जर्स भी रहेंगे, मतलब राजा केवल अकेला नहीं रहेगा बल्कि उसको फील रहना ही चाहिए कि वो राजा है, इसलिए उसके चारों तरफ हंड्रेड सोल्जर्स भी रहेंगे। मतलब यदि गोनरिल के पास है, बड़ी लड़की के पास राजा है, तो गोनरिल को उसके हंड्रेड सोल्जर्स को भी मेंटेन करना पड़ेगा। अब होता यह है कि आ, कुछ टाइम तक तो बड़े वाली लड़की जो गोनेरिल होती है वो राजा को अपने पास आ, रखती है खुशी खुशी, लेकिन धीरे धीरे वो उससे इग्नोर करने लगती है, मतलब अपने पिताजी को इग्नोर करने लगती है। उसको ऐसा लगने लगता है कि उसके पिताजी और उसके जो हंड्रेड सोल्जर्स हैं वो बिना बात का खर्चा है। तो वो अपने पिताजी से कहती है कि भाई मैं हंड्रेड सोल्जर्स को मैनेज नहीं कर पाऊँगी, पचास सोल्जर मैं मैनेज कर लूँगी, तो आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। लेकिन इस बात से राजा जो होता है वो नाराज़ होकर के रेगन के पास चला जाता है। रेगन मतलब जो उनके दूसरे नंबर की लड़की है, है ना, वो गोनेरिल से भी ज़्यादा मतलब ख़तरनाक है। वो तो कहती है कि देखो बड़े वाली बहन ने तो पचास सोल्जर्स कहा था, मैं तो पच्चीस ही मेंटेन कर पाऊँगी, इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों लड़कियाँ बड़े वाली किस प्रकार से चमचागिरी करके पूरे साम्राज्य को दो हिस्सों में ले गई और कॉर्डेलिया का हिस्सा भी हड़प गई है। और अब बूढ़े राजा अपने ही पिता को मेंटेन करने में और उसकी एक छोटी सी शर्त को भी स्वीकार करने में उनको बड़ी दिक्कत आती है। अब यहाँ पर होता यह है कि यहाँ पर जो तीन कैरेक्टर आएंगे, एक नया सीन आएगा, इसमें गोनेरिल है, रेगन है और कॉर्नवॉल है। कॉर्नवॉल कौन है? ये रेगन का हस्बैंड है, ठीक है जी। ये ग्लोसेस्टर, ग्लोसेस्टर कौन है? ये राजा का ही एक कॉर्टियर है, एक दरबारी है और ये उसके ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं। मतलब ग्लोसेस्टर जो होता है वो राजा को कहीं ना कहीं सपोर्ट करता है, क्योंकि उसके महल में रहा है, उसके अंडर में रहा है, तो उसको पता है कि दोनों लड़कियां जो बड़े वाली है गोनेरिल और रेगन, वो अपने पिता को उतना सपोर्ट नहीं कर रही है जितना कि उसको करना चाहिए, इसलिए ग्लोसेस्टर उनकी हेल्प कर देता है राजा की, King Lear की। इस बात से गोनेरिल, रेगन और कॉर्नवॉल तीनों नाराज हैं और वो ग्लोसेस्टर के महल को ही कब्जा लेते हैं, है ना। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ग्लोसेस्टर जो राजा की हेल्प करता था वो भी अब कंट्रोल में आ चुका है इन तीनों के, और उसके पास जो प्रॉपर्टी थी, जो रिसोर्सेज थी, वो भी हड़प ली गई है। और राजा जिसको बताया गया था कि उसके पास केवल अब पच्चीस ही सोल्जर्स रहेंगे तो रुक पाएगा, तो वो नाराज़ होकर के वो किसी के पास नहीं रुकता है, ना गोलरिन के पास और ना ही रेगन के पास। अब यहाँ पर एक आ, दूसरा दरबारी है कैंट, जिसको राजा ने शुरुआत में कॉर्डेलिया की सपोर्ट करने के लिए या सपोर्ट करने के कारण उसको अपने दरबार से निकाल दिया था। अब उसको भी इस बात का पता चलता है और वो डिस्गाइज, डिस्गाइज का मतलब होता है भेष बदल करके वो एक आदमी आता है, एक कैरेक्टर है, अननोन कैरेक्टर है, उसको एक रिंग देता है, एक अंगूठी देता है, कैंट, कैंट अंगूठी देता है एक आदमी को, और उस आदमी को बोलता है कि ये अंगूठी आप कॉर्डेलिया को दिखा देना, मतलब जो इनकी छोटे वाली लड़की है जो कि फ्रांस में है, वहाँ जाकर के उनको दिखा देना और उनको पूरा जो एपिसोड, जो यहाँ पे घटनाएँ घट रही हैं, तुम्हारे पिता किस प्रकार से सड़क पर भटक रहे हैं और उनका जो बड़ी लड़कियाँ है किस प्रकार से राज्य हड़प करके उनको दर दर भटकने के लिए मजबूर कर दिया है, तो पूरी कहानी उनको बता देना, है ना। अब यहाँ पे कैंट जो है वो राजा से मिलता है और राजा से मिल करके उसको एक झोपड़ी में लेकर के आता है। अब कैंट को राजा पहचान नहीं सकता क्योंकि कैंट ने अपना और भेष बदला हुआ है और राजा सड़कों पर भटक रहा है, तो कैंट राजा को ढूंढ करके एक झोपड़ी के अंदर लाता है। और ये जो झोपड़ी होती है, ये झोपड़ी ग्लोसेस्टर के जो जायज़ लड़का है एडगर की होती है, ठीक है ना, जो बड़ा लड़का मान लीजिए एक प्रकार से ग्लोसेस्टर का, उसकी होती है, क्योंकि ग्लोसेस्टर ने एडगर को भी बाहर निकाला हुआ है और वो एडमंड के साथ ही रहता है। इसके बाद ग्लोसेस्टर अपने लड़के एडमंड, जो कि ग्लोसेस्टर का नाजायज़ लड़का है, उसको बताता है, उससे कहता है कि आप राजा की हेल्प कीजिए क्योंकि राजा तो अब दर दर भटकता फिर रहा है, तुम इसकी हेल्प कीजिए। लेकिन और उसको ये भी बताता है कि जल्द ही इंग्लैंड के ऊपर फ्रांस का आक्रमण होने वाला है। इंग्लैंड मतलब जहाँ का King Lear राजा था, अब तो नहीं है, अब तो दोनों लड़कियों ने ही कब्जा कर रखा है। और फ्रांस, जहाँ फ्रांस मतलब कॉर्डेलिया जो तीसरे वाली लड़की है, वो अपने हस्बैंड के साथ मिलकर के इंग्लैंड के ऊपर आक्रमण करेंगे, मतलब अपनी दोनों जो बहनें हैं उनका जो अन्याय चल रहा है इंग्लैंड के अंदर, उसको कंट्रोल करने का प्रयास करेंगे। और ग्लोसेस्टर ये जो दरबारी है, ये अपने लड़के जो नाजायज़ लड़का है एडमंड, जो कि ग्लोसेस्टर के साथ ही रहता है, है ना, उससे कहता है कि तुम जा करके ये कॉर्नवॉल को, मतलब ये जो है राजा को बताना। लेकिन एडमंड जो होता है वो शुरू से ही मक्कार होता है, धूर्त होता है। ये बात वो राजा को ना बता करके ये कॉर्नवॉल को बताता है। कॉर्नवॉल कौन होता है? रेगन का हस्बैंड, दूसरी लड़की का हस्बैंड, ठीक है। तो कॉर्नवॉल उसको इस गद्दारी के लिए अर्ल ऑफ ग्लोसेस्टर बना देता है। अर्ल ऑफ ग्लोसेस्टर का मतलब होता है कि उसके पिता की जो गद्दी थी उससे उसके पिता को हटा करके एडमंड से खुश होकर के उस गद्दी पर बैठा देता है, ठीक है। कॉर्डेलिया डोवर मतलब एक प्रकार से जगह है जहाँ पे युद्ध वगैरह होना है, और वहाँ पर आ जाती है अपने पिताजी को बचाने के लिए। और कॉर्नवाल ग्लोसेस्टर के ग्लोसेस्टर जो कि दरबारी था उसको पकड़ने का आदेश दे देता है कि भाई पहले तो हमने इसको थोड़ा सा ऐसे ही माना कि चलो राजा की सपोर्ट कर रहे हैं तो उसका महल वगैरह हड़प लिया, लेकिन ये उसके बावजूद भी राजा की ही हेल्प कर रहा है, तो इसलिए ग्लोसेस्टर को वो पकड़वा लेता है। कॉर्नवॉल, कॉर्नवॉल अपनी पत्नी के साथ मिलकर के ग्लोसेस्टर की आंखें भी फोड़ देते हैं, मतलब ग्लोसेस्टर को वो अंधा बना देते हैं। अल्बनी जो होता है, जो कि बड़ी लड़की गोनरिल का हस्बैंड है, वो इन तीनों की जो रणनीति चल रही है, जो इनका प्लान चल रहा है राजा के खिलाफ, उसमें शामिल होने से मना कर देता है कि यार हद होगी, पहले तो तुमने उसके राज को ही हड़प लिया, अब वो राजा जो कि तुम्हारा सगा पिता भी है वो सड़क सड़क भटक रहा है, अब भी तुम उसको जीने नहीं देना चाहते। तो वो एल्बनी चूंकि एक अच्छी नेचर का आदमी है तो उसको उन तीनों को ज्वाइन करने से वो मना कर देता है। अब यहाँ पर एक, एक न्यूज़ आती है, एक सर्वेंट न्यूज़ लेकर के आता है कि जो कॉर्नवॉल है, रेगन का जो हस्बैंड है, उसको किसी ने मार दिया है, मतलब कोई बागी हो गया है सर्वेंट्स में से ही और उसने कॉर्नवॉल को मार दिया है। और जो पावर होती है अब वो पूरी तरह से एडमंड के कंट्रोल में आ जाती है। जो इंग्लैंड का नया राजा है वो एडमंड बन जाता है। एडमंड कौन है? ग्लोसेस्टर दरबारी का नाजायज लड़का, क्योंकि एल्बनी से, एल्बनी से तो पहले ही पल, पल्ला झाड़ लिया है, वो तो इंटरेस्टेड है नहीं। और दोनों लड़कियां जो रेगन और गोनरिल बची वो रानी नहीं बन सकती, है ना। और एडमंड ही बचा है बस एक ऑप्शन, और वही इंग्लैंड का राजा बन जाता है। रेगन जो होती है, अब उसका हस्बैंड कॉर्नवॉल मर चुका है, अब वो ये सोचती है कि क्यों न मैं एडमंड से शादी कर लूँ, जो कि उसके दरबारी का ही लड़का है, है ना। लेकिन अब वो चूंकि राजा बन गया है तो रेगन सोचती है कि आ, वो एडमंड से शादी कर ले। और तभी गोनरिल भी ऐसा ही कुछ सोचती है कि अब पावर किसके हाथ में है, एडमंड के हाथ में, हाथ में है। तो गोनरिल और रेगन दोनों मिलकर के चाहती है कि वो एडमंड से शादी कर दे। और गोनरिल जो है, जो एल्बनी की वाइफ है, बड़ी लड़की का जो हस्बैंड है एल्बनी, उसी को मारने का आदेश दे देती है अपने किसी सोल्जर्स को, ठीक है। अब यहाँ पे कॉर्डेलिया जो है वो अपने पिताजी को ढूंढ लेती है और उनको ढूंढने के पास बाद वो कंफर्टेबल फील करती है कि चलो अब हम सारी चीज़ों को ठीक ठाक करने का प्रयास करेंगे। लेकिन जब इन दोनों साइड में युद्ध चल रहा होता है, इंग्लैंड के बीच और फ्रांस के बीच, मतलब इंग्लिश आर्मी के बीच और फ्रेंच आर्मी के बीच, तो इंग्लिश आर्मी जो होती है वो फ्रेंच के ऊपर जीत जाती है, मतलब जो कॉर्डेलिया होती है वो हार जाती है अपने हस्बैंड के साथ। और कॉर्डेलिया को भी और उनके पिता King Lear को भी कब्जा लिया जाता है, मतलब उनको पकड़ लिया जाता है एक प्रकार से। एडमंड उनको ऑर्डर देता है अपने सोल्जर्स को कि जब ये जेल के अंदर कैद होंगे तभी इन दोनों को मार देना, है ना। तभी यहाँ पर जो ग्लोसेस्टर है उसका जो जायज लड़का है वो टोम करके कुछ ऐसा नाम से वो डिस्गाइज होकर के रह रहा था झोपड़ी के अंदर, वो आ जाता है और वो एडमंड को डुअल में जो द्वंद्व युद्ध होता है उसमें हरा देता है, उसको ख़त्म कर देता है एक प्रकार से। तो गोनेरिल जो होती है वो रेगन को मार डालती है, है ना, विद पॉइजन फॉर एडमंड, क्योंकि अब रेगन भी एडमंड से शादी करना चाहती है क्योंकि एडमंड राजा है, और गोनेरिल भी और रेगन दोनों उससे शादी करना चाहते हैं, तो इसलिए बड़ी बहन अपने हस्बैंड के होते हुए, एल्बनी के होते हुए भी वो एल्बनी को मरवाना चाहती है और रेगन को भी मरवाना चाहती है ताकि केवल वो और एडमंड बच जाए और उनके हाथ में गद्दी आ जाए, है ना। तो वो रेगन को मरवा देती है, लेकिन चूंकि एडमंड तो पहले ही मारा जा चुका है, अब क्या होता है कि एडमंड भी मर चुका है और वो रेगन को भी मरवा देती है, इसलिए जब एडमंड भी नहीं मिलता तो गोनेरिल स्ट्रेस में जाती है, टेंशन में जाती है और वो खुद ही सुसाइड कर लेती है। अब यहाँ पे तीनों की कहानी खत्म हो चुकी है, है ना। कॉर्नवॉल पहले ही मारा जा चुका है, गोनेरिल भी मर चुकी है, रेगन भी मर चुका है चुकी है और एडमंड भी मर चुका है। अब यहाँ पर आपको पता होगा कि एडमंड ने पहले ही ऑर्डर दिया हुआ है कि कॉर्डेलिया और उसके पिता King Lear दोनों को जेल में ही मार दिया जाए। तो जिसको ऑर्डर दिया हुआ है वो उनको मारने के लिए जा रहा है, लेकिन ये बात किसी को नहीं पता है, ठीक है ना। लेकिन जैसे तैसे करके एल्बनी जो कि गोनेरिल का हस्बैंड है उसको पता चल जाता है कि कोई उनको जेल में मारने जा रहा है, है ना। तो तब होता यह है कि वो सोल्जर जो होता है जिसको ऑर्डर दिया गया है वो जेल के अंदर जाता है और कॉर्डेलिया और उसके पिताजी के ऊपर अटैक कर देता है और राजा उस सोल्जर को तो मार देता है, लेकिन वो सोल्जर उससे पहले कॉर्डेलिया को भी मार डालता है। अब यहाँ पे राजा भी, राजा के सामने ही सोल्जर भी मर चुका है और कॉर्डेलिया भी मर चुकी है। और कॉर्डेलिया जो कि उसकी सबसे अच्छी लड़की रही है, हालांकि उसने उसको पहचानने में बहुत देर कर दी, लेकिन जैसे ही कॉर्डेलिया की मृत्यु हो जाती है तो राजा भी तुरंत ही मर जाता है।
अब इस प्रकार से यहाँ पर एक ही कैरेक्टर बचता है अल्बनी नाम से, और यही अब इंग्लैंड का राजा बनेगा, बाकी सब खत्म हो चुका है। तो अब यहाँ पर आप इसको ट्रेजेडी इसलिए माना गया है कि राजा की एक सनक की वजह से पूरा राज्य खत्म हो गया, उसी की सगी लड़कियों ने उसको धोखा दिया, उसकी सबसे अच्छी लड़की पर उसने विश्वास नहीं किया, और सबसे अच्छी लड़की जब अपने बाप को बचाने के लिए आई तो खुद भी मारी गई, है ना। हालांकि जो फ्रांस के राजा थे वो वापस चले गए, अल्बनी अब इंग्लैंड का राजा बन गया, और जिस राज की लड़ाई चल रही थी वो किसी के हाथ में भी नहीं रहा, है ना। तो इस प्रकार से ये ट्रेजिक ड्रामा कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा, हर चीज़ समझ में आई होगी। यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, good bye.